Hello dear student, welcome to my channel the Arya Academy. I am Murli sir. Today we are going to see Phanerogams. In last lecture we are clarify the Phanerogams and division first gymnosperm. In gymna मतलब नेकेड, स्पर्मा मीन्स सीड। हम लोग इसके बारे में पिछले लेक्चर में, लास्ट लेक्चर में बात कर चुके थे साइकस के बारे में, उसके कैरेक्टर्स के बारे में। आज हम लोग जो फेनरोगैम्स का सेकेंड डिवीजन है, जिसको हम लोग एंजियोस्पर्मिक प्लांट्स कहते हैं, उसके बारे में देखने चलेंगे। एंजियोस्पर्म, एंजियो का मतलब होता है एंजियोस मतलब कवर, जो कवर्ड होता है, स्पर्मा मतलब सीड, मतलब ऐसे सीड्स जो फ्रूट्स के द्वारा कवर होते हैं उसको हम लोग एंजियोस्पर्म बोलते हैं। और जो एंजियोस्पर्मिक मोस्टली प्रेजेंट टाइम में नियर अबाउट समथिंग 80% के समथिंग जो ट्रीज हमको दिखाई दे रहे हैं या जो प्लांट्स हमको दिखाई दे रहे हैं वो कैसे होते हैं, एंजियोस्पर्मिक होते हैं। जिसको हम लोग, जिसमें आपको फ्लावर्स दिख जाए, जिसमें आपको फ्रूट्स दिख जाए, सीड दिख जाए, वो क्या है, वुड्स दिख जाए, वो क्या है, एंजियोस्पर्म होता है। इसको मेन हम लोगों के सराउंड्स में, नियर अबाउट में, एनवायरनमेंट में मोस्टली एंजियोस्पर्मिक प्लांट्स पाए जाते हैं। तो इसको हम लोग एंजियोस्पर्म को हम लोगों ने देखा था, हमने आपको बताया था, एक डाइकॉटिलिडॉन्स और एक मोनोकॉटिलिडॉन्स। डाइकॉटिलिडॉन्स मोर डेवलप्ड होते हैं और मोनोकॉटिलिडॉन्स लेस डेवलप्ड होते हैं। जिनके यहाँ सेकेंडरी ग्रोथ जो होती है एब्सेंट होती है तो उसको हम लोग मोनोकॉटिलिडॉन्स कहते हैं। और जिसके यहाँ अच्छा सेकेंडरी ग्रोथ क्या होती है, जो प्लांट्स के अंदर हार्ड वुड का फॉर्मेशन होता है उसको हम लोग क्या बोलते थे, वो सेकेंडरी ग्रोथ के द्वारा होता है। और इस सेकेंडरी ग्रोथ को हम लोग आगे हायर क्लासेस में जब चलेंगे तो वहाँ आपको देखने को मिलेगा। जाइलम होता है, जाइलम फ्लोएम में डिवीज़न होता है, वो अलग की बात है, ठीक। हम जब वहाँ चलेंगे तब उसकी बात करेंगे। आगे देखते हैं यहाँ पे सो the seed, seed को भिगोइए, ऑफ कॉर्न मक्के को, बीन्स को, ग्राउंड नट मूंगफली को, टमाइंट्स, मैंगो, व्हीट, जितने भी ये सब सीड जिसके नाम दिए सबको भिगोइए ना, भिगोइए in water for eight to ten hours, आठ से दस घंटे के लिए भिगोइए। आफ्टर they are soaked, आप जो हम लोग देखेंगे जो सॉक्ड मतलब भिगोआ भिगोए थे उसमें क्या देखेंगे, check each seed to see whether it divide into two equal half or not and categorize them अकॉर्डिंगली। पहले इसको हम लोग सीड को लीजिए, मक्का का सीड ले लीजिए, चना का सीड ले लीजिए, मैंगो का सीड ले लीजिए, ग्राउंड नट ले लीजिए, पी ले लीजिए, बीन्स ले लीजिए, सबको क्या करिए आठ से दस घंटे भिगोइए। भिगोने के बाद इसको हम लोग चेक करेंगे कि ये जो सीड है ये वेदर मतलब ये मतलब इसका ब्रेकडाउन जो हो रहा है, अगर इसको हम लोग तोड़ेंगे तो दो इक्वल पार्ट्स में निकल रहा है, दो भागों में बट रहा है कि नहीं बट रहा है। अगर दो भागों में बट रहा है तो उसको हम अलग, एक भाग में है तो अलग। जैसे एक सिंपल सा एग्जाम्पल आपको हम बता रहे हैं, हम लोग चना सब लोग खाते हैं, ग्राम्स सब लोग खाते हैं, उस ग्राम को भिगोइए, चने को भिगोइए, मटर को भिगोइए और जब सुबह शाम को भिगो दीजिए, सुबह जब हम लोग खाने लगते हैं तो उसको दबाएंगे हल्का सा तो वो उसका जो छिलका होता है, उसका जो कवरिंग होता है निकल जाता है और वो दो भागों में इक्वल इक्वल पार्ट्स में बढ़ जाता है। ठीक, तो इसको हम लोग जो, जो भी सीड्स दो पार्ट्स में बढ़ जाए उसको हम लोग डाई कॉटलीडॉन्स बोलेंगे। लेकिन क्या आप व्हीट को भिगोएंगे तो सुबह दो पार्ट्स में बटेगा? नहीं बटता है। हम लोग राइस को करते हैं, नहीं बटता है। मक्का को करेंगे दो भागों में बटेगा नहीं, क्योंकि वो मोनोकॉटलीडॉन्स, उसमें कॉटलीडॉन्स नहीं पाए जाते, उसमें बीज पत्र नहीं पाए जाते हैं। तो अब उसी angiosperms की बात करते हैं। ठीक, हम लोग अब तक देखा था किसमें, जब हम लोग क्रिप्टोगैम्स, वहाँ पे हम लोग कहीं फ्लावर देखने को नहीं मिला था, लेकिन जैसे फेनरोगैम्स में हमको फ्लावर देखने को मिल गया था, लेकिन जो फ्लावर था कंप्लीट फ्लावर नहीं था। अब यहाँ आगे बात करेंगे angiosperm में। The flower, the flower these these plant bear their reproductive organs. और ये जो फ्लावर्स होते हैं, ऐसे पौधे जो होते हैं उनको धारण करते हैं, बियर्ड करते हैं, आर देयर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, अपने रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के लिए। ठीक, तो जाहिर सी बात है फ्लावर देखते हैं हमेशा नहीं वो प्लांट में आता है, जैसे फ्लावर आता है उसी फ्लावर के अंदर फ्रूट बन जाता है, उसी के अंदर सीड बन जाता है। तो इसका मतलब क्या है, रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है क्या, flower. Flower is a reproductive part. Flower developed into fruit and seed are formed within fruit. और जो फ्लावर्स होता है डेवलप्ड हो जाता है फ्रूट में एंड सीड में, या फॉर्म्ड विद इन फ्रूट, और या तो किसमें बदल जाता है, फ्रूट में बदल जाता है। अब ये जो फ्रूट होता है ये किसका मॉडिफिकेशन होता है, ये ओवरी।
कोई भी फ्लावर होगा, फ्लावर के मुख्यतः हम लोगों ने चार पार्ट्स पढ़े थे। उसमें क्या होता है, कैलिक्स होता है, कैरोला होता है, एंड्रोसियम होता है एंड गाइनोसियम होता है। तो ये जो एंड्रोसियम होता है उसको हम लोग मेल आर्गन कहते हैं, और जो गाइनोसियम होता है उसको हम लोग फीमेल सेक्स आर्गन कहते हैं। तो ये जो गाइनोसियम होता है स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी में कुछ स्ट्रक्चर हम लोगों को ऐसे देखने को मिलता है, कुछ स्ट्रक्चर हम लोगों को देखने को ऐसे मिलता है। इसको हम लोग स्टिग्मा कह देंगे, इसको स्टाइल कह देंगे, और ये वाला जो स्वेलन वाला पार्ट होता है इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, ओवरी बोल देते हैं। ये ओवरी जो होता है किसमें कन्वर्ट हो जाता है भैया, फ्रूट्स में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक, दस these seed are covered, और इसीलिए ये जो सीड होता है क्या होता है, कवर्ड होता है। अब क्यों? क्योंकि इसके यहाँ ओवरी है और इसी ओवरी के अंदर ओव्यूल पाया जाएगा, और यही जो ओव्यूल होता है, ओव्यूल किसमें कन्वर्ट हो जाता है, सीड में। ओव्यूल नीचे होता है, ओवरी के अंदर पाया जाता है, इसीलिए कवर जो सीड होता है हमेशा किसके द्वारा, फ्रूट्स के द्वारा कवर्ड होता है। Hence they are called angiosperms, इसीलिए इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, angiosperms बोल देते हैं। एंजियोस का मतलब होता है कवर, स्पर्म का मतलब होता है सीड, इसका मतलब सीड क्या होता है, कवर्ड होता है। In plants whose seed can be divided into two equal half are dicotyledons are called dicotyledonous plant. ऐसे प्लांट्स जिन प्लांट्स में जो उसके सीड होते हैं दो इक्वल पार्ट्स में, टू इक्वल हाफ में डिवाइड हो जाते हैं, उसको हम लोग डाइकॉटलीडॉन कहते हैं। ऐसे प्लांट्स को डाइकॉटलीडॉनस प्लांट बोलते हैं। And those whose seed can not be divide into equal part are called monocotyledonous plant. ऐसे प्लांट जिनके जो सीड होते हैं टू इक्वल हाफ में डिवाइड नहीं होते, उनको हम लोग क्या बोल देते हैं, मोनोकॉटलीडॉन्स प्लांट बोल देते हैं। तो ये मेन कैरेक्टर्स किसके हो जाते हैं, angiosperms में। angiosperms का जो प्लांट्स होगा वो सबसे लंबा होता है, सबसे लंबा होता है। जैसे यूकेलिप्टस आप लोगों ने देखा होगा, सबसे लॉन्गेस्ट प्लांट इसका क्या होता है, यूकेलिप्टस होता है। और इसके यहाँ जाइलम और फ्लोएम वेल डेवलप्ड पाए जाते हैं, फ्लावर वेल डेवलप्ड पाया जाता है। फ्लावर में कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोसियम, गाइनोसियम चार पार्ट होते हैं। इसको हम लोग आगे देखेंगे। तो यहाँ तक बात हो गई।
अब यहाँ पर एक कॉलम दिया है, ऑब्जर्व एंड वेरीफाई दिया है, डाइकॉटिलिडन्स एंड मोनोकॉटिलिडन्स के कुछ कैरेक्टर दिए हैं, देख लीजिए। फर्स्ट दिया है सीड, टू कॉटिलिडन्स सीड दिया है, सीड टू कॉटिलिडन्स, डाइकॉटिलिडन्स जो होते हैं उसमें टू कॉटिलिडन्स, मोनोकॉटिलिडन्स में सिंगल कॉटिलिडन्स। अच्छा, कॉटिलिडन्स अभी तक अगर ना समझे हो तो फिर से मैं बताता हूँ, आप लोग देखिए यहाँ पे चना, हम लोग चने को लेते हैं ना, ऐसे चना, ये हम लोगों का चना हो गया हल्का से यहाँ से ना, और अगर इसको हम लोग भिगोते हैं तो कितने, एक पार्ट ये हो जाता है और दोनों अटैच्ड रहता है यहाँ से ऐसे, तो यही जो दो पार्ट होते हैं इसको हम लोग डाई कार्टलीडांस बोल देते हैं, ठीक। तो ये कितने कार्टलीडांस सीड में, दो, तो उसको हम लोग क्या बोल देंगे, डाई कार्टलीडांस। अगर एक है तो उसको monocotyledons. Well developed primary root, इसमें जो प्राइमरी रूट होती है, यहीं से हमने बताया था उसमें कि यहाँ से जो रूट निकलती है सिंगल, ये क्या हो जाती है, प्राइमरी रूट। अब इसी पे बगल में कोई रूट आ जाती है तो इसे हम लोग सेकेंडरी रूट बोल देते हैं, और या इसी को हम लोग लेटरल रूट बोल देते हैं। और इसी के ऊपर फिर से अगर कोई ब्रांचिंग हो गई तो इसको हम लोग टर्शियरी बोल, और इस पर छोटे छोटे स्ट्रक्चर आ जाते हैं उसको हम लोग यूनिसेलुलर आ जाते हैं, उसको हेयर बोल देते हैं, रूट हेयर बोलते हैं। तो आपको ये बात आई होगी। तो ये जो मेन वाली ब्रांच होती है इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, प्राइमरी रूट, या इसी को हम लोग टैप रूट बोल देते हैं। और इसमें क्या होता है, फाइब्रस रूट होती है। तो ये जो मेन यहाँ से जो ब्रांचिंग यहाँ से निकलती है, क्या शुरू में तो निकलती है लेकिन यहाँ डिस्ट्रॉय हो जाएगी। अब इसी स्टेम से जो स्टेम वाला भाग है यहीं से ढेर सारी रूट निकल जाती है, इसी को हम लोग फाइब्रस रूट बोल देते हैं। अगर हम लोग बात करें स्टेम की, स्ट्रांग होता है, हार्ड होता है, एग्जाम्पल बनियान ट्री होता है। और इसके जो इसका मतलब डाइकॉटिलिडोनस का जो स्टेम होता है वो हार्ड वुडी होता है, हार्ड होता है, और क्या होता है, स्ट्रांग होता है, मजबूत होता है, इसके ऊपर बार्क्स पाई जाएगी, तमाम चीज़ें होंगी, ठीक। और जो मोनोकॉटिलिडोन्स होते हैं वो क्या होता है, जैसे हालो, हालो मतलब पोपला जिसको बोलते हैं, जैसे बाम्बू बांस आप लोगों ने देखा होगा, उसमें नोड और इंटर नोड होता है, बीच में हालो होता है। फॉल्स एग्जाम्पल बनिया, बनाना, और फ्लैश मतलब एकदम सॉफ्ट में होता है, वो कौन होता है, बनाना का ट्री होता है। डिस्क लाइक कौन होता है, ओनियन होता है। इसका मतलब जो ओनियन हो गया, बनाना हो गया, बाम्बू हो गया, ये सब कैसे हो गए, मोनोकाट हो गए। लीफ कैसी होती है, रेटिकुलेट वेनेशन पाया जाता है इनके यहाँ। रेटिकुलेट वेनेशन, रेटिकुलेट वेनेशन का मतलब ये होता है भैया, एक ये हो गया, यहाँ ये हो गया, एक मिडरिब हो गई, अब एक ब्रांचिंग इधर, एक इधर, ऑब्लिक होगी। अब इस ब्रांचिंग के अंदर बहुत सारी ब्रांचिंग होगी, बहुत सारे डिवीजन हो जाएंगे। आप किसी लीफ की पत्ती मतलब सॉरी किसी प्लांट्स की लीफ लेकर के देख लीजिए जिसमें मिडरिब हो, मिडरिब से ये ऑब्लिक लाइनें पाई जाती हों, उसी को हम लोग रेटिकुलेट वेनेशन बोलते हैं। और यहाँ कैसा होता है, मोनोकाट में पैरेलल वेनेशन पाया जाता है। पैरेलल वेनेशन का मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप लोगों ने बनाना का लीफ देखा होगा, ये लीफ हो जाएगी और इसमें बीच में एक मिडरिब हो जाएगी, एक इधर से पैरेलल, यहाँ से एक ब्रांचिंग, एक ब्रांचिंग, यहाँ से ऐसे सीधे ब्रांचिंग होती है, आब्लिक नहीं होती है। इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, पैरेलल वेनेशन बोला जाता है। किसमें पाया जाता है, लीफ में। हमेशा डाइकॉटलिडांस जो होगा रेटिकुलेट वेनेशन पाया जाए। दो ऐसे प्लांट्स हैं जिनके यहाँ नहीं पाया जाता, बाकी सब में रेटिकुलेट। और वही सेम थिंग्स यहाँ भी सारे मोनोकाट जितने होते हैं पैरेलल वेनेशन होता है, एक्सेप्ट दो ऐसे हैं जिनके यहाँ ऐसा नहीं पाया जाता है। ठीक, flower, flower with four to five parts, अभी मैंने आपको आगे बताया था four to five parts in their multiples, या uh, जो मल्टीपल्स का मतलब ये इनके जो फोर या फाइव पार्ट्स होते हैं, कैलिक्स करोला एंड्रोसियम का मेनली फोर पार्ट्स होते हैं, calyx corolla androecium and gynoecium. अब ये क्या होता है, मल्टीपल कैलिक्स हो सकता है चार हो जाए, छः हो जाए, आठ हो जाए, ऐसे कोरोला की संख्या भी बढ़ जाती है, एंड्रोसियम गाइनोसियम सेम थिंग। ठीक, तो ये बात हो गई। थर्ड इसमें देखेंगे मोनोकाट्स में फ्लावर विथ थ्री पार्ट्स, इसमें फ्लावर्स में कितने पार्ट्स होते हैं, थ्री पार्ट्स होते हैं। मल्टीपल आर थ्री ट्राइमेरस, ये ये क्या होते हैं, यहाँ पे टेट्रामेरस होते हैं, यहाँ क्या होता है ट्राइमेरस होते हैं। अच्छा, ये टेट्रामेरस और ट्राइमेरस क्या होता है, टेट्रामेरस क्या होता है, टेट्रा का मतलब होता है चार होता है। इसमें जो अरेंजमेंट होता है वो चार उसका एक साथ होगा, इसीलिए उसको हम लोग क्या बोलेंगे, टेट्रामेरस, या उसको हम लोग पेंटामेरस बोलते हैं। ठीक, तो यहाँ तक बात हो गई। यहाँ पे देखिए दिया है कुछ एग्जाम्पल आपको देखने को मिल रहा है। ये डाई काट का एग्जाम्पल है, यहाँ पे देख रहे हैं जैसे मस्टर्ड हो गई, डाई काट हो गया, और यहाँ पे पी दिया है, डाई काट हो गया। ये सब क्या हो गया, ये डाई काट हो। मोनोकाट में व्हीट हो गया है आपका, और स्टेम बाम्बू ट्री होता है। फिर इसमें आपको यहाँ पे एक बाजरा का वो दिखाई दे रहा है। ये सब क्या हो जाएंगे, ये मोनोकाट्स हो जाते हैं। ठीक, यहाँ दिया है एक वो डायग्राम, हालांकि इसको हमने ऑलरेडी आपको बना दिया है। इसको हम लोग किंगडम प्लांटी, सारे जितने प्लांट आएंगे इसी के अंदर आएंगे। ठीक, अब इसको दो भागों में, एक क्रिप्टोगैम्स और फेनरोगैम्स। क्रिप्टोगैम्स में नॉन फ्लावरिंग आते हैं, फेनरोगैम्स में फ्लावरिंग प्लांट्स आते हैं। ठीक, क्रिप्टोगैम्स में थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा। थैलोफाइटा में एल्गी एंड फंजाई आता है, सम ब्रायोफाइटा, फिर ब्रायोफाइटा एंड टेरिडोफाइटा। ब्रायोफाइटा कैसे हो जाते हैं, ये थैलस होंगे, थैलस के बाद इसमें ट्रू लीफ एंड रूट्स का सिस्टम देखने। टेरिडोफाइटा में वेल डेवलप्ड रूट स्टेम मिलने लगता है।
फिर इसके बाद हम लोगों का जिम्नोस्पर्म आता है, angiosperms आता है। जिम्नोस का मतलब नेकेड, स्पर्मा का मतलब सीड। नेकेड सीड वाले प्लांट होंगे, डेवलप्ड होंगे, मोर डेवलप्ड होंगे, लेकिन सबसे ज़्यादा डेवलप्ड कौन होगा? angiosperm होगा। इसमें डाइकॉटलीडांस आते हैं और मोनोकॉटलीडांस आते हैं, जिसके बारे में भी आप लोग देख चुके हैं। ठीक, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कुछ एक्सरसाइज दी हुई है, कुछ दिया है, आप इसको बहुत आसानी से। थैलोफाइटा, थैलोफाइटा कैरेक्टर मैंने बताया था, थैलो कहीं भी आ जाए थैलोफाइटा, इसका मतलब रूट स्टेम एंड लीफ क्या होता है? अनडिफ्रेंशिएट होता है। और ये कहाँ पे? एल्गी और फंजाई के केस में ज़्यादा पाया जाता है। तो इसका मतलब वहाँ वो एल्गी अक्सर कहाँ पाया जाता है? एक्वाटिक जली होता है। तो अब हम लोग कैरेक्टर को देखना शुरू करेंगे। दिया है seed are formed in fruits, seed जो होता है बनता है इन फ्रूट में ना, तो इसका मतलब इसका तो है ही नहीं, इसके यहाँ सीड पाया ही नहीं जाता था। सेकंड देखते हैं, ये वाला भैया, ये थैलोफाइटा इधर बी में देखना है, ठीक, बी में देखो no natural covering of seed, seed है ही नहीं, नेचुरल कवरिंग की बात ही नहीं करेंगे। These plant mainly grow in water, हाँ ये प्लांट कहाँ मेनली ग्रो इन वाटर। तो अगला देखते हैं, these plant need water for नहीं, इसके लिए नहीं, किसी और के लिए हम लोगों ने बात की थी, इसीलिए उसको किंग प्लांट किंगडम का एम्फीबिया भी कहा जाता है। Tissue are present for conduction of water and food, यहाँ पर कोई टिश्यू नहीं पाया जाता क्योंकि पानी में ही पाए जाते हैं। तो थर्ड क्या हो जाएगा, ए में थैलोफाइटा और बी में क्या हो जाएगा, थर्ड वाला, सी वाला जो आंसर है ये these plant mainly grow in water. और ऐसे कौन से पौधे हैं, एल्गी हैं, एल्गी ही होते हैं। दूसरा दिया ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइटा कैरेक्टर देखिए अभी हमने बताया, these plant need water for reproduction, इस ऐसे पौधों के लिए किसकी आवश्यकता होती है, रिप्रोडक्शन के लिए वाटर की आवश्यकता होती है। इनको हम लोग क्या बोलते हैं, मॉस बोलते हैं। क्या बोल देते हैं, मॉस बोल देते हैं। टेरिडोफाइटा को देखिए, ये थर्ड टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा जो होता है सीड होता है उसमें नहीं होता है। इसमें सीड की जब दोनों में तो ऊपर वाले दोनों ऑप्शन, इसका मतलब इसमें सीड वाली बात, तो इसका मतलब टेरिडोफाइटा में सीड वाला, तो ये दोनों नहीं होंगे, ये आपके ऑलरेडी हो गए। बचा कौन, these are conduction of water, इसके पास कंडक्शन के लिए वाटर एंड फूड के कंडक्शन के लिए टिश्यू पाया जाता है, जाइलम और फ्लोएम पाया जाता है। इसका मतलब थर्ड का क्या हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा। और इसको हम लोग क्या बोलते थे, फर्न बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फर्न बोलते हैं। Gymnosperm seed are formed in fruit ना, no natural covering of food, food की नेचुरल कवरिंग नहीं होती है। जिम्नोस्पर्म में ये वाला सही हो जाएगा, no natural covering of seed. और जिम्नोस्पर्म को साइकस होता है एग्जाम्पल। अब आपका बचा angiosperm और इधर बचा seed are formed in fruit, seed जो होता है फार्म होता है फ्रूट में, और बचा कौन है आपके लिए भैया, ये दिए है। तो आप ये क्वेश्चन आसानी से कर सकते हैं, ठीक।
नेक्स्ट दिया है complete the sentence by filling in the blank and explain those statements. यहाँ पर स्टेटमेंट्स दिया गया, देखो angiosperms दिया है, जिम्नोस्पर्म दिया है, स्पोर दिया है, ब्रायोफाइटा, थैलोफाइटा, जाइगोट। इन चीज़ों को इसी के अंदर भरना है। तो फर्स्ट पहला वाला ए को हम लोग देखते हैं, plants have soft and fibre like body. कौन से ऐसे पौधे होते हैं जिनका सॉफ्ट और फाइबर लाइक बॉडी होती है? तो ब्रायोफाइटा, थैलोफाइटा, जिम्नो, जिम्नोस्पर्म में आप बड़े बड़े प्लांट देखते हैं, angiosperms उससे भी बड़े प्लांट देखते हैं। ब्रायोफाइटा में हम लोग क्या देखते हैं, यहाँ पे होता तो है सॉफ्ट, लेकिन यहाँ पे दिया है थैलोफाइटा भी दिया है। इसका मतलब यहाँ पे थैलोफाइटा मेनली उसकी प्लांट क्या होता है, सॉफ्ट होते हैं, फाइबर लाइक होते हैं, थ्रेड लाइक संरचना पाई। यहाँ पे थैलो, यहाँ पे आंसर हो जाएगा Thallophyta plants have soft and fibre like body. B पे देखिए भैया, is called the amphibia of plant kingdom. हम लोग ब्रायोफाइटा को यहाँ पे ब्रायोफाइटा लिख लेना, bryophyta is called the amphibia of plant kingdom कहा जाता है, क्योंकि इसके रिप्रोडक्शन के लिए वाटर की आवश्यकता होती है और वैसे ये टेरेस्ट्रियल होता है, इसीलिए इसके एम्फीबिया ऑफ प्लांट किंगडम कहा जाता है। थर्ड देखिए, in pteridophytes asexual reproduction occurs by, asexual reproduction spore के द्वारा, किसके, इसके पास स्पोर का फॉर्मेशन, उसकी लीफ पे स्पोरेंजिया बनती है, उस स्पोरेंजिया के अंदर मियोसिस होकर के क्या बन जाता है, स्पोर बन जाता है। ठीक, रिप्रोडक्शन यहाँ पे देखेंगे क्या है कि सी वाले में, and pteridophyta asexual reproduction occurs by spore. यहाँ पर हम लोग किसको भर लेंगे, spore. Formation and sexual reproduction occurs by zygote का फॉर्मेशन करता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ठीक, तो आप यहाँ पर लिख लेंगे सेक्सुअल। आगे देखते हैं, male and female flower of are born on different sporophylls of same plant. मतलब मेल एंड फीमेल फ्लावर जो होते हैं एक ही प्लांट के डिफरेंट डिफरेंट स्पोरोफिल पे पाए जाते हैं। तो ये किसके यहाँ होता है, जिम्नोस्पर्म में ऐसा देखने को मिलता है। तो यहाँ तक हम लोग देख लिए। अब नेक्स्ट हम लोग थर्ड क्वेश्चन दिया, answer of the following question in your own words. आप इन क्वेश्चन को देखिए, आप इनको अपनी बुक से अपने शब्दों में इसको आपको लिखना है, बहुत आसानी से लिख सकते हैं, डायग्राम बनाना है। यहाँ पे भी वही है, write in characteristic of the plant belong to the division Bryophyta, उनके कैरेक्टर लिखना जो बिलोंग करते हैं ब्रायोफाइटा से। फिर यहाँ पर आपको क्या लें, लेबल डायग्राम बनाना, मार्केंसिया का, फ्यूनेरिया का, फर्न का और स्पाइरोगायरा का। तो खूब आसानी से आप देख सकते हैं, फर्न भी, मार्केंसिया भी है, फ्यूनेरिया भी है, फर्न भी है, बना सकते हैं। और इधर प्रोजेक्ट के बारे में दिया गया है, आप इसको देखिए, स्टडी करिए। और ये चैप्टर आपका यहाँ समाप्त होता है। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, अगले चैप्टर के साथ, नए चैप्टर के साथ बात करेंगे। और तब तक देखते रहिए हमारा चैनल the Arya academy. और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो आपका मोस्ट welcome है, और अगर नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you, thank you very.